मैं नासिर हुसैन आप सबका NH Academy में तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। दोस्तों आज हम लोग जो पढ़ने की जो कोशिश करेंगे वो रहेगा मैसूर को हम लोग पढ़ेंगे और आंग्लो मैसूर युद्ध या फिर आंग्लो मैसूर बैटल जो हुआ उसको हम लोग इसमें video को हम लोग समझने की कोशिश करेंगे और हम लोग इस video में इस बातों को भी देखने की पूरी कोशिश करेंगे कि आखिर इन सारे युद्ध की, इन सारे बैटल्स की जो वजह है, ऐसा क्यों हुआ, उन सारी चीज़ों को हम लोग यहाँ समझने की कोशिश करेंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जब हम लोग इन सारी चीज़ों को हम लोग समझ लेंगे तो हमें जितनी भी बैटल्स हुई, आंग्लो मैसूर वॉर जितनी भी हुई, उन सबको हमें समझने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगा। सो गाइज अब हम लोग यहाँ से शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे इसके बैकग्राउंड्स को। सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे, पृष्ठभूमि को, को समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि देखिए, सबसे पहले हम लोग मैप में देख लेते हैं। ये हमारा भारत का क्या है, मैप है। तो इस जगह है मैसूर। आज के टाइम कहां पर है, कर्नाटक में है। प्रेजेंट डे अगर मैं मैसूर की अगर मैं बात करूं प्रेजेंट डे में, ये क्या है, ये है कर्नाटक, ये है केरल और ये ये क्या है, तमिलनाडु। तो इन सबको मिला हुआ उस टाइम पर मैसूर क्या था, डायनेस्टी फैला हुआ था। तो जब इस टाइम पर था तो याद रखना आपको कि इस साइड जो है निजाम था। क्या था यहां पर, अगर मैसूर को देखूं तो इस साइड यहां पर कौन थे, निजाम थे। चल जा भाई मारकर, नाराज मत हो यार, लगता है ये सब के सब क्या गया हुआ है। <laughs> ये निजाम था। और जो इस साइड जो था यहां पर जो था कौन था, मराठा, मराठा। तो इसकी जो संघर्ष है मैसूर की, जो मराठा और निजाम से भी चलता है, और साथ में तीसरा जो रहता है कौन रहता है, वो अंग्रेजों के साथ इसकी युद्ध जो होता ही है। तो हम लोग जरा अब हम लोग आगे समझते हैं। तो बैकग्राउंड में सबसे हम पहले ये समझेंगे, देखिए एक तालीकोटा ऐतिहासिक युद्ध हुआ था जो कि विजयनगर जो साम्राज्य था उसका क्या हो गया, पतन काल हो गया। क्योंकि ये जो दिल्ली सल्तनत के टाइम टाइम पे ही विजयनगर साम्राज्य का स्थापना होता है। तो लेकिन एक वक्त ऐसा आता है लगभग सोलह से बारह में लगभग जो तालीकोटा युद्ध के बाद जो विजयनगर साम्राज्य है पूरी तरीका से क्या हो जाती है, खत्म हो जाती है। जब उसका पतन का काल शुरू होता है तो उसी के जगह पर क्या होता है, सेम प्लेस सेम रीजन में मैसूर नामक एक राज्य का स्थापना होता है। जो मैसूर नामक जो राज्य का स्थापना होता है लगभग 1612 में वाड, जो वाडियार राजवंश था, वाडियार किंगडम जो लोग थे वहां के इसने बनाया। यहां इस टाइम पर ज्यादा जो मैसूर का जो है ज्यादातर विस्तार, एक्सटेंशन या फिर उसमें ज्यादा डेवलपमेंट नहीं हो पाई। तो इसी में क्या हो गया कि इसी का एक राजा था, वडियार राजवंश का एक अंतिम जो रूलर था, लास्ट रूलर था, जिसका नाम था चिक्का कृष्णराज सेकंड।
तो इसका जो टाइम है 1734 से लेकर के 1766 तक इसका टाइमलाइन रहता है। तो इन्हीं के टाइम पर क्या हो गया कि दो भाई थे और दोनों के दोनों जो वाडिया राजवंश में क्या था, मंत्री था, और ये वास्तविक सत्ता या फिर रियल पावर जो है इन्हीं दोनों भाई के ही किसमें था, हाथों में था। वो दो भाई था जो मंत्री था दोनों, एक था देवराज, दूसरा था नंजराज। देवराज और नंजराज दो भाई थे जो कि वाडियार राजवंश का <clears throat> वास्तविक सत्ता उसको माना जाता है। और ये क्या हो गया कि एक टाइम था सत्रह सौ उनपचास, सत्रह सौ उनपचास में जो नंजराज था दोनों भाइयों में से, ये जो नंजराज ने क्या किया, हैदर अली को एज अ सैनिक जो वाडियार राजवंश में एक सेना में उसको एज अ किसके मिलिट्री आर्मी में सेना में उसे भर्ती कर लिया, एज अ घुड़सवार के तौर पर, हॉर्समैन के तौर पर उसको जगह दे दी गई। और वक्त गुजरा, वक्त गुजरते गुजरते पहुंच जाता है 1755। 1755 में क्योंकि जो हैदर अली था ये बहुत ही इंटेलेक्चुअल था, बुद्धिजीवी था, उसको सोच समझने की ताकत बहुत अच्छी थी। हालांकि ये ज्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, इसको हम लोग अशिक्षित मानते, अनएजुकेटेड बोलते हैं, लेकिन हैदर अली की सोचने की टैक्टिक्स की, युद्ध में कैसे अपने आप को बेहतर कर सकते हैं, परफॉर्मेंस इसको बहुत बेहतर ढंग से आता था। तो ये नंजराज ने खुशी के मारे क्या कर दिया कि अरे भैया ये काम करो, ये बंदा बड़ा तेज है, ये काम करो। एक जगह थी डिंडीगुल, डिंडीगुल की जो फौजदारी है किसको, हैदर अली को सौंप दी गई। तो एक छोटा सा जगह था उसको बना दिया गया। तो और आगे आगे चलते चलते जब वक्त गुजरता गया तो श्रीरंगपट्टनम जो कि मैसूर की राजधानी थी, तो उसमें राजनीतिक अस्थिरता या फिर पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी होने लगी, क्योंकि राजा जो थे यहाँ का वो था चिक्का कृष्णराज सेकंड था, लेकिन चला ये दोनों भाई रहे थे। तो इन दोनों भाई थोड़ा सा हो गए थे बूढ़े, थोड़ा समझ नहीं आ रहा था कि राज्य का कैसे बढ़ाएं। उधर से जो मराठा था, मराठा क्या किया कि मैसूर पर या फिर किस पर, श्रीरंगपट्टनम पे क्या अटैक करने, आक्रमण करने वाले थे। जब इस तरह की जब स्थितियां पैदा हो गई तो ये क्या किया कि ये भाई साहब थे कौन, हैदर अली के बाद पहुंच गया कि नहीं अब तो कौन, मराठा अब अटैक करने वाला है। जब मराठा अटैक करने वाला था तो ये बात पहुंच गया हैदर अली को। हैदर अली ने क्या किया, सत्रह सौ अट्ठावन में देवराज प्लस नंजराज को संन्यास लेने पर मजबूर कर दिया कि भैया चाचा अब ये काम करो, आप दोनों आराम करो, अब सत्ता संभालने की बारी हमारी है, क्योंकि अगर ऐसा नहीं होगा तो हम पर मराठा आक्रमण कर देगा। तो इन इन लोग जल्दी मान नहीं रहे थे, अरे कैसे हो जाएगा, हम तुम्हें ही तो सैनिक बनाए थे, हम तुम्हें फौजदार भी दे दिए और तुम उल्टा हमें ही संन्यास लेने के लिए मजबूर कर रहे हो। बोला कि नहीं चाचा लेना तो पड़ेगा। और इसको स्थिरता मतलब इन लोगों को संन्यास कराते कराते लगभग कितना तीन साल गुजर गए। बात आई सत्रह सौ इकसठ में। सत्रह सौ इकसठ में क्या हो क्या कर दिया कि हैदर अली ने वास्तविक जो शासक या फिर डी फैक्टो रूलर बन गया, मतलब पूरी तरीका से जो मैसूर की जो सत्ता, जो रियल पावर्स जो है हैदर अली के हाथ में आ गया। इन लोगों को संन्यास दिला दिया दोनों भाई को। अब क्या होता है कि थोड़ा सा हम लोग हैदर अली के बारे में जान लेते हैं। इसका जन्म 1721 में होता है और इसकी मृत्यु सत्रह में होती है, जो कि सेकेंड आंग्लो मैसूर युद्ध में ये मारे जाते हैं। और यह मिलिट्री में एज अ घुड़सवार हॉर्समैन की तरह इसने क्या था, भर्ती हुई थी या फिर नियुक्त या फिर अपॉइंटेड हुए थे। अब आ जाती बात 1761 और सत्रह में क्या होता है, मराठा जो है, मराठा प्लस निजाम, ये दोनों क्या कर देते हैं, इस पर अटैक कर देते हैं। किस पर अटैक करते हैं? ये अटैक कर देते हैं भैया किस पे, मैसूर पर। मैसूर पर जैसे ही ये अटैक कर देते हैं तो सत्रह सौ चौसठ, छियासठ और इकहत्तर में माधव राव जो किसके रहते हैं, आ, ये पेशवा रहते हैं। कहाँ का पेशवा रहता है भैया? ये रहता है मराठा का। ये जब अटैक कर देता, आक्रमण कर देता है किस पे, हैदर अली पर। और यहाँ पर हैदर अली जो है हार जाते हैं और माधवराव जीत जाते हैं। याद रखिए डेट लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, सत्रह सौ चौसठ, सत्रह सौ सिक्सटी सिक्स, सत्रह सौ इकहत्तर में जब माधव राव क्या करते हैं, इस पर अटैक कर, कर देता है और यहाँ पर हैदर अली की हार हो जाती है। और हार जो होती है तो इससे ये ज्यादा घबराते नहीं क्योंकि ये अकेले रहते हैं। अब आगे बात आ जाती है हैदर अली के किस्मत उस वक्त खुलता है जब माधव राव की मृत्यु हो जाती है। सत्रह सौ बहत्तर में जैसे माधव राव की मृत्यु हो जाती है और हैदर अली क्या हो जाता है, शेर हो जाता है, चलो भैया अब तो मौका मिलेगा हमें मराठों का हराने का। तो यहां पर याद रखिए अभी फिलहाल हम निजाम प्लस मराठा बोलते जा रहे हैं, अंग्रेजों की कोई अभी तक एंट्री नहीं हुई है। हैदर अली ने क्या किया, सत्रह सौ चौहत्तर और छिहत्तर के बीच में वो सारी जगह को वो जीत लिया जिसमें माधव राव ने कैप्चर किया था, जो माधव राव ने अपनी जो है कब्जा कर लिया था, उन सारी जगह को इसने जीत लिया और ये अपने आप में हैदर अली की जो हिम्मत थी और बढ़ गई। अब बात आ जाती है सत्रह सौ छियासठ की। सत्रह सौ छियासठ में क्या होता है, एक संधि कर लेता है। इस तरफ ये जो निजाम बड़ा था, क्या ये बहुत क्या बोलते हैं, दल बदलू जिसे बोलते हैं आज के टाइम में, है ना, जो कि पॉलिटिकल पार्टी आज के टाइम में कैसे होते हैं दल बदलू, ये दल बदलू बहुत ज्यादा था। तो इन सारी स्थितियों को ये देख रहा था, इसे लगा कि निजाम का अरे बाबा ये तो जो हैदर अली मारता बड़े तेज है, ये कम करो, हम ना अंग्रेजों से मदद मांगते हैं, अंग्रेज हमारी हिफाजत करेगा। ये गया भागते, इन सारी स्थितियों को देखते हुए निजाम ने क्या किया, भागते हुए अंग्रेजों के पास गया कि अरे भैया ये काम करो, हैदर अली ने बहुत जोर जोर से मारता है, ये काम अब हमें ना हिफाजत कर लो। तो अंग्रेजों ने क्या किया, जिस टाइम पर ये सारी बातें हो रही थी उस टाइम पर बैटल ऑफ प्लासी, प्लासी और बक्सर का युद्ध हो चुका था। आ रही है बात समझ में? जब ये सारे जो युद्ध हो चुका था, हालांकि चौसठ में ही हुआ था, तो इन सबसे वो बड़े ताकतवर थे अंग्रेज के, अरे अरे हमसे आगे तो कोई है ही नहीं भैया, तुम मेरे पास आए हो तो हम तुम्हारी हिफाजत करेंगे। तो सत्रह सौ छियासठ में एक ट्रीटी होती है अंग्रेज और निजाम के बीच में। निजाम के बीच में यह होता है कि अंग्रेज निजाम कहता कि तुम मुझे किसका हैदर अली से बचा लो भैया, हम तुम्हें जो कुछ हिस्सा है, जो नॉर्थ साइड वाला जो हिस्सा था निजाम को, वो अंग्रेजों को दे दिया। तो बात तो यहां आ गई, ये ट्रीटी इनसे बीच में आ गई। अब जरा पूरा समझ गए तो आप समझो कि बात क्या होती है। प्रथम आंग्लो मैसूर युद्ध जो है वो सत्रह सौ सिक्सटी सेवन से लेकर के सत्रह सौ उनहत्तर तक ये जंग चलता है। ये जंग चलने के दौरान अब होता क्या है, देखिए ये जो वॉर है, ये जो बैटल है, एक सीरीज थी लगभग कितने, चार, फोर मिलिट्री कॉन्फ्रंटेशन या फिर चार सैन्य टकराव का था। वो कौन कौन सा जरा समझिए। भारत में एक तरफ थे ब्रिटिश, दूसरा मैसूर के बीच में ये लड़ाई होती है। तो बात शुरुआत होती है सत्रह सौ छियासठ से। सत्रह सौ छियासठ में एक तरफ जहां पर हैदर अली जो है मराठों से लड़ रहा था, यहां पर देख लीजिए जैसे मैंने बता दिया, और दूसरा छियासठ में क्या होता है, अंग्रेजी और कौन निजाम एक दूसरे के करीब आ जाते हैं, ट्रीटी हो जाती है, एक दूसरे को संधि हो जाती है। तो यहां पर हैदर अली जो है, एक तरफ हैदर अली हो जाता है, मराठा निजाम और अंग्रेज एक हिसाब से हो जाता है, क्योंकि हैदर की अली मराठा से तो होते रहता है और निजाम दोनों ने एक दूसरे से यहां पर क्या संधि कर ली, दोनों एक साथ हो गए। तो अभी फिलहाल लड़ाई हुई नहीं है, इस तरह से हो गए। तो जब इस तरह की बात हुई तो अंग्रेज थे बड़े चालाक, अंग्रेज ने उंगली करना शुरू कर दिया निजाम को कि एक काम करो, ये जो हैदर अली जो है ना आगे बढ़ रहा है ना, ये मराठों से तो लड़ ही रहा है, तुम इधर से आक्रमण कर दो, क्योंकि यहां संधि कर लिया था कि हम तुम्हें तो बचा ही लेंगे। तो जब यह बात पता चला और ये ससुरा निजाम तैयार भी हो गए थे, तो ये बात जब पता चली किसको, ये बात पता चली आ, आ, हैदर अली को, जो कि मराठों के साथ लड़ रहा था। तो हैदर अली ने क्या किया, अपना कूटनीति का इस्तेमाल किया। वो कहा किसको, मराठों को कि भैया, मराठों से कहा कि भैया ये काम करो, ये जो ससुरा जो है ना अंग्रेज, ये हमें मारने की कोशिश कर रहा है। ये जैसे कि इन लोगों ने पहले ही देख लिया था हैदर अली की बैटल का प्लासी, प्लासी का युद्ध और बैटल ऑफ बक्सर कैसे होता, वो बेहतर ढंग से इस बात को जानता था। तो उसने क्या किया, मराठाओं से जाकर के और निजाम से जाकर के संधि कर ली कि भैया हम तो क्या हैं, हम भाई भाई हैं, आपस में हम नहीं लड़ेंगे, फिलहाल हम अंग्रेज ससुरा को हम भगाएंगे। और मराठा और निजाम दोनों समझ गए। तो ये क्या किया, आपस में संधि कर लिया कि भैया हम तुमसे फिलहाल जंग नहीं करेंगे, थोड़ा बहुत हम तुम्हारा हेल्प करेंगे। तो इसने क्या किया, हैदर अली की ताकत साहस और बढ़ गई। इसने क्या किया, हैदर अली ने आक्रमण कर दिया कर्नाटक में। कर्नाटक में इसलिए हमला किया क्योंकि ये अंग्रेजों को दोस्तों का ठिकाना था। तो एक हिसाब से जैसे ही इसने कर्नाटक पर क्या किया, आक्रमण कर दिया, अंग्रेज थे बेखबर और यहां पर हैदर अली क्या हो गए, जीत गए। जैसे ही कर्नाटक पर हमला किया तो वैसे ही अंग्रेजों को क्या कर लगा, खून खोल गया कि अरे भैया इसने तो हम पे अटैक कर दिया। तो बात आती है सत्रह सौ सिक्सटी सेवन की। तो 1767 में क्या हो गया कि अंग्रेज ने क्या किया, एक तरफ था हैदर अली, दूसरी तरफ निजाम, क्योंकि इन दोनों की संधि यहां पर हो गई थी, तो यहां पर लड़ाई होती है। लड़ाई होने के क्रम क्या होता है, यहां पर ब्रिटिश जीत जाते हैं और यहां पर हैदर अली हार जाते हैं। इसको बात को आपको याद रखना है। जैसे ही यहां पर हार जाते हैं तो ये दल बदलू जो था निजाम, इसने क्या किया कि सत्रह सौ अड़सठ फरवरी में इसने क्या किया, फरवरी, फरवरी मंथ में सत्रह सौ अड़सठ में निजाम ने क्या किया, फिर अंग्रेजों के साथ संधि कर ली। बोले कि अरे दादा हमसे गलती हो गई, हम तो हैदर अली के पास चले गए थे, हम तो आपके ही नौकर हैं, हम आपके ही गुलाम हैं, तो इस बात का तो शुभ चिंतक है। तो अंग्रेज ने कहा चलो भैया ठीक है, हम दो आपस में फिर से मिल जाते हैं, दल बदलू कर लिया। अब बेचारा निजाम, सॉरी हैदर अली फिर थोड़ा बहुत अकेला पड़ गया। तो क्या किया, लेकिन उसने अपनी हिम्मत को हारा नहीं। उसने कहा अच्छा चलो ठीक है निजाम, हम तुम्हें तो सबक तो बाद में सिखाएंगे भैया, हम सबक बाद में सिखाएंगे, पहले अंग्रेजों से लड़ेंगे। फिर सत्रह सौ उनहत्तर में हैदर अली ने क्या किया, अंग्रेजों से लड़ाई लड़ती है और अंग्रेजों को इस हिसाब से मार भगाता कि भगाते भगाते वो मद्रास जबकि यहां पर था, यहां तक पहुंचा देता है। तो अब यहां से हैदर अली की जीत हो जाती है और हैदर अली की जैसे ही जीत होती है तो अंग्रेज लोग क्या हो जाते हैं, यहां पे शर्मनाक हो जाते हैं, क्योंकि battle of Buxar, battle of Plassey जीत लिए होते हैं। तो उन लोगों ने, अंग्रेजों ने अपनी इज्जत को बचाते हुए कहा कि कम कर दे भैया, हम जाकर के हैदर अली के पैर पकड़ लेते हैं, उनसे समझौता कर लेते हैं, तभी हमारी इज्जत बचेगी, वरना हमारे इंग्लैंड में जैसे इन लोगों ने अपना डंका पीटा था कि हम दो दो जगह जीत गए हैं। तो इस हिसाब से देखते हुए तो एक संधि होती है। फिर बाद में रिजल्ट ये होता है या क्यों हैदर अली जीत जाता है, तो एक जो बैटल था, परिणाम समझते हैं अब इसका क्या आखिर परिणाम क्या निकला। पहले पास युद्ध जो है लगभग डेढ़ साल तक चली, मद्रास की संधि हो जाती है इस लड़ाई के बाद, लगभग ये चार अप्रैल को होता है। कितना होता है, चार अप्रैल को एक संधि होती है सत्रह सौ उनहत्तर में, और इसमें यह बात कहा जाता है कि भैया जो हमने एक दूसरे से जो जगह जीती हैं उसे हम एक दूसरे को लौटा देंगे, जो एक दूसरे के पास जो हमारे जो प्रिजनर्स जो कैदी है उसे भी हम वापस कर देंगे। और हैदर अली ने यह भी कहा कि भैया युद्ध में सहायता करेगा अंग्रेज, क्योंकि यहां पर अंग-, कौन जीता, हैदर अली जीता। हैदर अली ने कहा कि भैया एक काम करते हैं, जब भी हमें तुम्हारी जरूरत पड़ेगी आप हमारा क्या करोगे, हेल्प करोगे। तो इस बात की संधि है कि अंग्रेजों ने कहा ठीक है भैया, जब भी आपको हैदर अली को कहा कि भैया हैदर अली जब भी आपको जरूरत पड़ेगी हम आपकी क्या करेंगे, सहायता करेंगे। ये मद्रास की संधि पे ये बात हुई, लेकिन ये अंग्रेज इस बात को वादा पूरा नहीं करते हैं। तो सो कुल मिलाकर के बात ये हो गया कि प्रथम आंग्लो मैसूर वॉर फाइनली कौन, हैदर अली जीत जाता है। इसमें मद्रास की ट्रीटी आता है। इससे सवाल क्या पूछेगा, पहली बात यह पूछे जाएगा कि यह लड़ाई कब हुई, आपको डेट लिख देना है। अरे बात समझ में, ये तो कॉन्सेप्ट के साथ था। और फिर पूछेगा कि इसमें मद्रास की संधि कब हुई? तो आपको रखना है 4 अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर को हुई। किसके किसके बीच में लड़ाई हुई थी? अंग्रेज और हैदर अली के बीच में हुई। ये बात आपको याद रखना। अब हम लोग समझ लेते हैं द्वितीय आंग्लो मैसूर वॉर या फिर सेकंड एंग्लो मैसूर वॉर को हम लोग समझते हैं।